हेलो दोस्तों, आशा करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे हैं। बहुत दिनों बाद मैं आज वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि मेरा कुछ टाइट शेड्यूल चल रहा था, इसीलिए मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था। तो आज मैं कुछ summer care के बारे में आप लोगों को साथ बात शेयर करूँगा। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो मुझे पूछा गया था तो सेंडर मीडिया में कितने बार पानी डालना पड़ता है? समर में सेंडर मीडिया में कम से कम तीन से चार बार पानी डालना पड़ता है और शावरिंग भी करना पड़ता है। आप लोग जितने बार शावरिंग करेंगे उतना अच्छा आप लोगों का प्लांट का ग्रोथ होगा। शावरिंग जब करेंगे तो पत्ते के नीचे भीगना चाहिए, क्योंकि इस टाइम में जो है रेड माइट्स का अटैक होता है और रेड माइट एक बार प्लांट में लग गया तो वो, वो जाता नहीं है, उसको भगाना बहुत मुश्किल होता है, चाहे आप कोई भी पेस्टिसाइड डाल लें। पानी जो है रेड माइट्स का एंटी होता है। पानी अगर शावरिंग करेंगे तो रेड माइट आएगा नहीं और थ्रिप्स का प्रॉब्लम आता है, इसीलिए आप इमिडाक्लोप्रिड ग्रुप का कोई भी पेस्टिसाइड हफ्ते में एक दिन डालिए। और इस बार मैं गार्डन में कुछ चेंजेस किया हूँ। मेरा जो एक साल के ऊपर जितना भी प्लांट था, मैंने क्ले पॉट ख़रीदा था, बारह इंच क्ले पॉट में मैं उसको ट्रांसपेरेंट किया हूँ, वो भी फरवरी महीने में। आप जाके उसका ग्रोथ आया है। आप केमिकल फर्टिलाइज़र में हफ्ते में तीन दिन डालता हूँ और एक दिन मैं मास्टर के एक सोल्यूशन डालता हूँ। और केमिकल फर्टिलाइज़र जो डालता हूँ अभी समर के टाइम के लिए मैं थोड़ा डोज कम कर दिया हूँ। एक लीटर पानी में एक ग्राम मैं डालता हूँ। और मेरा जो न्यू कलेक्शन का जो प्लांट है उसका भी ग्रोथ ज़बरदस्त चल रहा है, आप देख सकते हैं। और फिर फंगस का प्रॉब्लम इतना ज़्यादा नहीं आता, तो पंद्रह दिन में एक बार मैं फंगस फंगिसाइड स्प्रे करता हूँ। एक बार मैं कॉन्टैक्ट फंगिसाइड और एक बार सिस्टमिक फंगिसाइड स्प्रे करता हूँ पंद्रह दिन बाद इंटरवल में। और आपको इंटरपीट डालना पड़ेगा या इमिडाक्लोप्रिड का को, कोई भी पेस्टिसाइड हफ्ते में एक दिन कम से कम डालना पड़ेगा, अदरवाइज इसमें थ्रिप्स का प्रॉब्लम आएगा। और माइट्स का प्रॉब्लम आपका पानी से ही दूर हो जाएगा। आप ठीक से पानी स्प्रे करेंगे तो आपका जो रेड माइट का अटैक है वो नहीं होगा। जितना स्प्रे करेंगे, जितना सावरिंग करेंगे, उतना ज़्यादा ग्रोथ लेगा, उतना नया नया सूट आएगा। समर में धूप ज़्यादा होता है, इसीलिए प्लांट का ग्रोथ भी बहुत ज़्यादा होता है। और इस यही सही समय है जो आपका प्लांट का जो ब्रांच है उसको बढ़ाना पड़ेगा। और जैसे नया नया जो बार्स आता है, अभी इसको मैं तोड़ के फेंक देना पड़ेगा इस समय पे, क्योंकि मैं ज़्यादा फ्लावर नहीं लेता हूँ, क्योंकि मैं, मेरा जो अभी फोकस है वो ब्रांचिंग के ऊपर है। और जब आप बर्ड्स फेंक देंगे तब उससे ब्रांच नया जल्दी ग्रो होगा और ब्रांच भी नया नया निकलने शुरू होगा। तो फ्लावर जितना हो सके बर्ड्स को आ, काट के फेंक फेंक देना पड़ेगा, क्योंकि मैं जो जितना भी बर्ड आता है, जो कलर शो करता है, तब जब उसको तोड़ के फेंक देता हूँ। कभी-कभी इतना ज़्यादा बर्ड्स हो जाता है तो उसको हर टाइम पे क्लीन करना भी बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि मेरा जो शेड्यूल है वो बहुत टाइट शेड्यूल है, इसीलिए मैं वीडियो भी नहीं बना पा रहा था। तो अब मैं जो प्लांट है उस सब में स्टैंड लगा दिया हूँ। आप देख सकते हैं स्टैंड मैंने स्टैंड के ऊपर बिठाया है। इससे एक फ़ायदा होता है, जो इसका जो धूप दोपहर में जो हीट हो जाता है फ्लोर, वो हीट डायरेक्टली प्लांट का ऊपर नहीं आता। वो छः इंच गैप है तो इससे हवा निकल जाता है और जो पॉट है वो ठंडा रहता है और उससे रूट भी डेवलपमेंट बहुत अच्छा होता है। तो आप लोग इसको खाना देते रहिए, फर्टिलाइज़र देते रहिए। आप इस यही सम, सही समय है जब आप इससे ज़्यादा ग्रोथ ले सकते हैं। डीबडिंग कीजिए आप लोग, इससे ज़्यादा ब्रांच निकल के आएगा और जितना ब्रांच होगा तो उतना ही आने वाला जो सीजन है उसमें अच्छा रिज़ल्ट आप लोगों को मिलेगा। तो ये तो था summer care के बारे में। और आप देख सकते हैं मैं बम्बू स्टिक से ये सभी पॉट को पैरेलली रख के बांध दिया हूँ, क्योंकि हवा जब चलता है तो जो ऊपर का जो ग्रोथ है वो ज़्यादा है तो पॉट कभी-कभी पलट जाता है, इसीलिए मैं इन लोगों इसको बांध के रखा हूँ जो पॉट नहीं पलटे, इससे जो रूट डैमेज हो सकता है कभी-कभी।
तो ये तो था मेरा अपडेट। आप लोगों को कैसा लगा वीडियो, मेरा प्लांट कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइए। आप लोग बहुत बार पूछे हैं कि सेंडर मीडियम में कितने बार पानी डालना पड़ता है, तो गर्मी के टाइम में तो आपको तीन से चार बार डालना ही पड़ेगा, अदरवाइज़ सूख जाता है। आप शावरिंग कब सुबह से पाँच बजे से आप रात दस बजे तक कभी भी शावरिंग कर सकते हैं। समर के टाइम में जितना शावरिंग करेंगे उतना अच्छा होगा प्लांट के लिए। शावरिंग करते रहिए, जितना ज़्यादा शावरिंग करेंगे उतना अच्छा बेनिफिट होगा, ग्रोथ भी उतना अच्छा होगा। देखिए इस एक प्लांट में बेसल सूट भी निकलने शुरू हो गया है। तो अभी पूरा ब्रांचिंग के ऊपर फोकस है, ग्रोथ के ऊपर फोकस है, क्योंकि आपको अगर हंड्रेड फ्लावर लेना है एक प्लांट से तो आपको कम से कम डेढ़ सौ ब्रांच लाना पड़ेगा, तभी जाके सौ फूल खिलेगा, क्योंकि हर ब्रांच में फ्लावर नहीं आता है। और डी बडिंग करते रहिए, क्योंकि अभी इस समय में फ्लावर लेना मतलब बहुत छोटा आता है फ्लावर और कलर भी सही ढंग से नहीं आता है। तो फ्लावर नहीं लेके इसका ग्रोथ के ऊपर फोकस करना ही सही होगा। जितना ब्रांच होगा आगे चल के उतना ही बेनिफिट होगा। डी बडिंग का स्टेज जो है कभी भी ये देखिए एक मेरा रह गया है, बर्ड्स फोकस करता हूँ, जब कलर शो करेगा इस टाइप का तभी जाके आपको ये सही है। इस, इस स्टेज पे आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, ऐसे तोड़ तोड़ के फेंक देना पड़ेगा, तब जाके आगे वो फिर नया ब्रांच निकालेगा पास से, और इसका जो एनर्जी है वो भी रह जाएगा और ये बाद में बेनिफिट करेगा। तो ये तो था मेरा प्लांट का ग्रोथ। आप लोगों का प्लांट का अपडेट आप लोग ज़रूर शेयर कीजिए। मेरा फेसबुक पेज है सेम नाम से, या मेरा चैनल पे जाके अबाउट सेक्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप लोग अपना जो कोई भी क्वेरी है लिख सकते हैं और फ़ोटो भी शेयर कर सकते हैं। तो आपको कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you दोस्तों।